तो गैज हमारा 5th muscle group है tricep and tricep में जैसे कि आपको मैंने chest के बार पोट में बताया आपको diamond push up में भी आपके tricep बहुत ही अच्छे से engage हो पाते हैं फिद भी मैं आपको और एक बार बता देता हूं आपके हाथ को इसे diamond posture में लेना है and then इसे place करना है ground में elbow turned एसे elbow को नहीं रखना है आपको एस elbow को inward turn करना है chest up go down and pull sorry push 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 come on push and this is the way मैंने बताया कि आपको पहले push up में mastery करनी होगी इन सब चीजों को पहम करने के लिए देन दूसरा ट्राइसेप का वार्क आउट है हमारा स्कोल क्रॉसर्स स्कोल क्रॉसर्स में आपको अपने दून हाथों को ऐसे गोरिल्ला की तरह ground में रखने है मुठी बनागे sorry okay and then do like this थोड़ाशा पीछे भी जात्ते हो इसको और complicated बनाने के लिए हम थोड़ा सा वाइड भी बना सकते हो इससे भी कर सकते हो थोड़ा से आगे होगे तो इसमें और ज्यादा stimulation मिलेगा मुझसे भी नहीं हो रहा है क्यास नहीं होगा प्राइश को यह था हमारे ट्राइशेप का दो हाड़ एक्ससाइज़ तो बैसिकली पुस्प में भी आपका ट्राइशेप थोड़ा बहुत सब्सक्रीट बहुता ही है तो जो बोजे थे में पहले जो मैं पहले बोला था स्क्वाट पूल प्लस पुसस्प में आपको मास्ट्री करनी होगी बाकी सब चीजों को करने नegen Turkey स्क्वाट पुल अंड पुसाप स्का बाकी जो अप्सिएस में ने बाइसेप बाइसेप इसके लिए जिसके लिए मेरे पास सिर्फ एक ही वरकाउट है जो की है चिन अप्स टॉर्ण यूर पार्म्स इन्वर्ड होल्ड इट लाइक दिस एंड थेन पूल अगर आप इसे एक बार के मदद से करोगे तो यह ज्यादा स्टिमूलेशन दे सकता है आपके वाइसेप में इसलिए मेरे बाइसेप्स थोड़े से वीक हैं कॉंपर्ट टू अधर मुसल ग्रूप क्योंकि यहां पर मैं प्रॉपर एससे अपने चिन को बार के नीचे नहीं ल स्टिमूलेशन होता है सो लास्ट वर्काउट है हमारा आज में आपको इंट्रोड्यूस करने वाला हूं फास्टन अपका क्रियेटीन मोनो हाइडड एक ने फॉर्म में यह क्रियेटीन हंड़ ग्राम पैकेट में अब फास्टन आप के वेबसाइट में अवेलेबल है तो जाओ पर्चेस करो मेरा कोपन कोड़ फॉर्म फॉर्म करो क्यूंकि फास्टन अप एक बहुत ही ट्रस्टेबल एंड रेपुटेटर ब्रांड है जिसको मैं छे साथ महीने से यूज करता हुआ रहा हूं और मेरा कोलाबरेशन है फास्टन आप से तो यह प्राइल पैक है आ मैं इसको पर त्री टूफू ग्राम रोज कंजूम करता हूं वर्काउट के बाद क्योंकि वर्काउट के ब्राद वर्काउट के बाद क्रिटीन अच्छा काम करता है यह वह रिसर्च जिसमें क्रिटीन आपके मुसल्स के एट्टीपी लेवल्स को बूस्ट करता है जो की हेल्फ करता है आपके मुसल वॉल्यूम और स्ट्रेंद को इंक्रीज करने में विद टाइम और आप भी से उसकर सकते हो यह एक बहुत ही रिसर्च सप्लीमेंट है और बेस्ट नैसल इन फिटनेश इंड्रोस्ट्रीए कुछ भी सप्लीमें नहीं और अप्र बससे스럽ने इंशकने ल सप्लीमेंट में आड कर सकते हो शुल यह बहुत सर लोगा मित्त है कि क्रेटिन काने से किन्नी पेल होते हैं पानी जम जाता है किन्नी में स्टोन होता है लिवर कराब होता है यह वह वगारा बगारा पड़ेशा कुछ नहीं है क्रेटिन वान दॉस्ट सप्लिमेंट है आप पर्चेस करो जैसे कि मैंने देखा आप को ने देखा मैंने आपके सामने ही इसको कंसुम किया मैं इसको दो सालों से कंसुम करता हुआ आ रहा हूं अधिंग अधिन नहीं सबसे ही था आज का वीडियो हो पिगाज अंदर दीस थांक्स पर आचिंग अव ग्रेट डेए पीस